नारियल का चिलका, जी हाँ, यहाँ पे नारियल के चिलके के ऊपर खेती हो रही है, यह बहुत ही अजीब और गरीब खेती है दोस्तों, यहाँ पे देखिए स्वाइल भी नहीं है, तो आज हम आपको बहुत ही स्पेशल खेती के बारे में यहाँ पे जानकारी देने वाले है यहाँ यह फूल है इसको बोलते है और्किड इस फूल का नाम है और आज के पहले इतनी इन डिटेल वीडियो आपने और्किड के बारे में नहीं देखे होगी वो आज हम आपको दिखाने वाले हैं मैं आपको यहाँ पे एक फूल हार्वेस्टिंग करके भी दिखाता हूँ जैसे कि यहाँ पे यह देखे यह फूल पूरा का पूरा रेडी है यहाँ से मैं नीचे से इसको कट कर देता हूँ यह देखे मैंने हार्वेस्टिंग किया कमाल का फूल है और यह बहुत ही अच्छे भाव बिखता है और यहाँ पे बहुत बड़ा पॉलिया उस है और पिछले 4-5 सालों से और्कीड का खती करता हुам चाहर पांग साल genommen, यह जैसे उडरेंग है और वह मिर्ची का चल रहा है बहुत सालों से मिर्ची का चल रहा है तो आभ हम हैं बहुत सालों से बता दीसे हैे अभी वांगाव, यह महरास्च बॉर्डर पे आता है पालगर डिस्ट्रिक और गुजरत बारडर पर आता है यह नया कुछ करने का है इसके लिह हम लोग ने पीछले 4-5 सालों से और्किड का ये experiment किया है एक्सपिर्मेंट नहीं है काफी बनाने के लीए बाहता च जानतार उले यह यह और यह गुलvent से की मैं इंडिया में है इंडिया में बहुत यह में लेकिन लोगो पता नहीं है अब हम और दस साल कर्ट से 2019 से हम लोग ने करना चालो किया है कमर्शियल बेस पर लोग बोलते हैं कि जहां पर मिट्टी नहीं है वहां पर खेती करना काफी मुश्किल हो जाता है इसको क्या है और के लिए हुमिड क्लामेट लगता है और हमारा कोस्टल एरिया है यहां से 5-6 किलोमेटर पर बीच है सम दो दो है रिए जैंतरना है थो होता है यां तो इसको सिस्टम जो यह मिटे में नहीं को इसका है टिशू का प्लांट आता हैaper अ वह एक बागप कर्ते हैं पीर इसको यह नारियल के चिलके में लगाते हैं एक एकर में लगबग 40,000 प्लांट ड़कते हैं तो उसको लगाने के बाद 1 साल के बाद इसका प्रोडक्शन चालो होता है एक साल उसको ग्रो करना पड़ता है अब यह प्लाइव लगबग तार का है तो इसके लेंद कमर्शिली जो चाहिए वह आ गई इस फूल को जो लेंद चाहिए वह आ गई है जाता है जैसे बढ़ते जाता है वैसा इसके लेंद बढ़ती जाती है चोटा रहते है उसको भी वीम्तूर से बैंगलोर वहां से आता है लोकल का शहल उफ्का उनकॉंटिती नहीं मिलता है 우리는 बड़ेइखे कान्टिटी के वैजे से हमको वहां से स्वान पड़ नयग डाते हैं लोक नारिल के ऊपर क्योंपे रख देते यह मॉर्किंग प्र वोध value लगाते फिर उस बगल में यह सब शिलक है लगाते तो तौ फिर उसको वा जाएसा शेए गान बड़ेगा वैसayı उसके रूट सुसमे चिलके में गुपे गुश्टे जाते और यहां पर मैंने देखा कि डिया फे इरीगेशन नहीं है यहां पे कोई किनेसा इसे से इरीगेशन करतें से इसे इरीगेशन करते हैं तो नुट्रिशन भी इस से 2 घृटे हैं बजा सव अब तक वोऑ जब लगा देते हैं तो यह प्लांट कितने साल तक चलता आ है उसका बाद में commercial quality थोड़ा weak होने लगता है यह जो फूल का जो diameter है यह जितना अच्छा quality रहेगा उसी को rate मिलेगा अगर यह इसका quality जैसा कम होते जाता है फिर वो उसको plants को बदलना पड़ता है यह बात है और यह variety कौन सी है यह sonia red sonia red और white में sonia white करके आती है तो एक पूशन चाहूँगा जो आप लोग video देख रहें जहां से विकिसान भाई हो कि आपने कभी देखा यह full कहां पे इस्तमाल होता है कमेंट किजेगा आप बताइए कहां काभी स्तमाल के जाता है यह hotels में होता है अपना events में होते शादी में होते गंधवती में होते हैं जहर ज सब्सक्राइब लेकिन इसको पहले से स्टड़ी करके इसको रखना पड़ता है अगर इसमें एक्सें बहुत ज्यादा टाइम लगता है आता जल्दी नहीं लेकिन आ गया तो वह प्रेसे जाता है इसको चारपा स्प्रे लेने पड़ते और इसको फंगल डिस बैक्टिल डि बाजु वाले पर उड़ गया तो यह भी सड़ता है और फंगल डीसी आते बोरर लगती है इसमें वह भी सब प्रोब्लेम होते है माइट आते हैं अच्छा मतलब डीसी आते हैं इसमें पहले से आप कंट्रोल रखेंगे थोड़ा कम आते हैं और अभी पूरा पॉलियोस कितना है यह लगबग पौने दो एकर है और एकर में आग कितना बैठते बताया अपने 40,000 लगते हैं मतलब यह जो आप बोल रहे हैं कि जब यह लगा देते हैं तो इसके जड़े एक दूसरे शेल के उपर बढ़ते जाते हैं यह प्लांट के जड़े यहां तक भी जाते जितना वर बढ़ेंगे उतना यह अच्छा ग्रोभ होगा तो इसको रोजनेट तयौस देना पड़ता है कभी-कभी तुरुषा जाता है यह चागर अगर नुट्रिशन रोज देंगे तो इसका ग्रोफ भूय जाता है तो यह पर तोड़ पे टोटल कितना पॉलिय है उस एरिया मे कि इसी से लगा हुआ है यह चोटे बात को चीजी बती अग्जर अगर कुछ छीज़ित लेंद नेकर कम हो गया वनकिर में लाइकट यह इससे भी डार्क रहेगा तो और इसका वैल्यू बढ़ता है मतलब यह जो परपल कलर है यह डार्क रहे ज्यादा रिफ्लेक्ट होना चाहिए तो रहे अच्छा मिलेगा तो रहे अच्छा मिलेगा बीस फुल का एक बंच तीन सु रुपे को जाता है अगर और अच्छा हो उसको निकलते हैं अच्छा यह क्या और्किड की खेती किसी भी आम फार्मर के लिए असान है क्या जिसको यह नौलेज हो उसके लिए आसान है बीना नौलेज की करने जाओगे तो दिक्कत है पहले इसकी जानकारी लेने के बाद वो करना चाहिए क्योंकि हम लोगों ने भी स्टोरेज भी है अच्छा वाटर स्टोरेज यही नीचे होता है यह नीचे 2.75 लाक लिटर का स्टोरेज है तो एक चीज दोस्तों जरूरी है कि इसको नौर्मल पानी थोड़ा सा प्रॉब्लम करते हैं यह आरो वाटर है फिल्टर वाला वही पानी इसको लगता है क्योंकि नौर्मल वाटर में जो चार रहते हैं उसके एक कलर पे दब्य आते हैं तो उसके मार्केट रेट मिलता नहीं और सेल नहीं होता है यह जल्दी अगर साधा पानी रहेगा तो यह वाइट वाइट सब चुखने के बाद दिखता है और आरो का पानी में कुछ नहीं रहता है अच्छा यह बाद है मतलब हम साधा पानी इरिगेशन करेंगे उपर से तो इसके उपर दब्य आ जाते हैं तो चुकने के बाद पानी तो उड़ जाता है लेकिन वह दब्य रह जाते है रारो के पानी से दब्य नहीं रहता है तो कम रहता है तो कम रहता है उसके वैसे बिखता नहीं है इंट्रेस्टिंग मतलब इतना दोस्तों ध्यान देना पड़ता है कि धब्बे तक इसके उपर नहीं आने चाहिए तभी अच्छे रेट बिखेगा इसका इसका क्वालिटी रहेगा तभी यह बिखता है अगर हमारा भी कुछ मतलब यहां से आर ओ से पाने को पाने इसके ख cheated ज्यांक रिया मतलब इसके घ्रक्रक्वाफ षब्बाण ऌतता अगया है तो हमारे प्लावद को सामने वाला मंग वालता नहीं है अचा से आपका पूरा फर्टिकेशन और प्रॉर इwenट चलताए चलता है कि उरए प्ली ओधेश हमको भी अगर यह प्लास्टिक फूल नहीं रहेंगे तो हमारे पास भी इसका डेली डिमांड आएगा अभी कैसा रहता है कुछ इवेंट रहेंगे कुछ रहेगा जो एक्चुल रियल फ्लावर को लोग पसंद करते वह इसको मंगवाते हैं अगर प्लास्टिक फ्लावर नही इसका जो लुग है कोंसे भी प्लास्टिक फ्लावर में आता ही नहीं है इसका इसके रिफ्लेक्शन आप देखो संलाइट में कितना रिफ्लेक करता है कमारे रात को अगर यह लाइट में देखेंगे ना तो बहुत बढ़िया दिखता है अच्छा और इसको आप जो चाहे अगर इसको फूड कलर लेंगे ब्ल्यू कलर का लिया इसका फूल को अधिका फूल रिखना चालू हो जाता है काफे इंट्रेस्टिंग सब्फूल है तो प्लीज इस वीडियो को आप शेयर करते रहेगा, आपको इसके एकनोमिक्स के बारे में बताने वाले हैं कि आप कितना प्रोफिट कमा सकते हैं, कैसे कमा सकते हैं, कैसे खेती करना चाहिए, तो मुझे एक चीज़ बताईए हमने चालीज़र प्लांट लगा है, तो इसको इरिगेशन ज्यादा करना पड़ता है, अगर रेनी सीज़न है, तो इसको कभी-कभी 4-4 प्रस दिन पानी भी बंद रखना पड़ता है, तो यह समझने वह डेली अप्जरबेशन का खेल है, इसको यह कंप्यूटर करके भी कोई हमको देखना ही पड़ता है, यह कमर्शियली कभी सेल होते हैं, जब इसका लेंध उतना आ जाता है, उतने उसमें फ्लावर दिखेंगे, तब वह कमर्शियली सेल होते हैं, तब तक आप उसको मार्केट भेजेंगे तो भी वह लूस फ्लावर में इसाथ जाएगा, उसका पैसा को आपको मतलब रिटन न सिसाल पैसा मतलब डेली का चालकूलेशन नहीं रहता है कभी-कभी याड़ा स्टिक देता है पहले साल दो तीन देता है जैसा जैसा पुराना होते जाता है बढ़ध बढ़त कि और वह इसाफ से फिर इसका प्रोडक्शन बढ़ता है और क्लाइमेटिक कंडिशन पर भी यह मतलब अभी टेंपरेचर ज्यादा है तो यह फ्लावर्स कम रहते थंडी रहेगी तो फ्लावर्स ज्यादा रहते फिर भी अंदाजन एक एकर में हमें साल के कितने स्टिक्स मिलते हों कि 70-80,000 स्टाइंग में मिलते हैं साल का सत्य है 70-80,000 पकड़ के चलो कि उतना में लेगा क्योंकि कोई प्लाट में फूल आता है किसी में बाद में आता है 40,000 कि 40,000 एक टाइम पर फ्लावर्स नहीं देते हैं का आज इसको है कल उसको है वैसा यह रहते हैं अभी आपका नय कितना हो जाएगा इनिशियल एक एकर जो कोई करता है उसको लगबग एक करोड लगता है क्या है जो फर्स टाइम करता है उसको आरो लगाना पड़ता है इरिगेशन सिस्टम लगाना पड़ता है इसको एक्स्टेंड करता है उसको कुछ बेसिक चीजे वह दूसरे ज्यादा लगता है ज्यादा लगता है इसको शेड भी ज्यादा लगते है इसमें मतलब च्छाव ज्यादा लगती है इसमें स्ट्रक्चर में भी खर्चा ज्यादा हो जाता है मतलब खर्चा इतना बड़ा है इसमें तो प्रॉफिट रिशो कैसा है इसमें प्रॉफिट अच् सब उसमें से माइनस करके बाद और इंट्रेस का जो है माइनस करने के बाद जो बचेगा अपना प्रॉफिट है आप यह बता दीजी कि मतलब बीस फूल का है तो तीन सुरू बीस स्टिक का रेट रहता है 300 से लेके 400-500 के बीच में डिपेंड करता है वह कैसा रहता है वह इसम फ्लक्चूरट बहुत है इसका भी मार्केट बीच में अगर फ्लावर साते इसका मार्केट एक डाउन हो जाता है क्योंके यहां के इंपूरर यहां का चोड़के थायलंड से मंगवाते फिर जब ऐसा होता है तो इसके रेट अचलक से गिर जाते 400 रहेगा तो उसका 200 भी हो जाता है तो यह हम जहाते हैं यह है जाते है पूना जाते है दादर जाते आब जोते हैं व्होच करते conviction कि इन्वेस्मेंट पहला वाला ज्यादा है पूरा study करो उसके बाद ही लगाओ क्योंकि इसे ही लगा दिया कुछ आभी तक हम लोगों ने बहुत लोगों को देखा है कैसी कम में भी फेल हुए वाकिस में उनका excitement starting में रहता है उसके बाद वो आधे पे उसको छोड़ते फिर वो उनका loss होता है start to end उसको follow करना चाहिए जो भी system हो system से चलना चाहिए हां मैं तो कहता हूं कि अगर शुरुवाद भी करने तो दस गुंटे से भी कर सकता है दस गुंटे से कर सकते पांच गुंटे से कर सकते आधे कर सकते अपना अपना capacity के इसाब से क्योंकि आपका तो हम लोगों ने एक एक से चालू किया था फिर हमको यहां पोचने में वह एक एकर से आगे बढ़ने के लिए हमको तीन साल लगे लेकिन बड़ी अलगा आपके फार्म पूरा घूम के इतना अच्छा आप आपने डेवलप किया है खासकर करके आपने कहा कि एक सी कम भी अगले साल हम जनवरी में आ चाहिए तो हम डीप में और वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे लेकिन अगर हिसाब की बात करें तो मैं आपको एक बेसिक हिसाब बताता हूं एक एकर में 40,000 प्लांट्स बैठते हैं और पहले साल अगर एक स्टिक भी आ गई है ऐसी इतने quality वाली स्टिक नहीं आती है वह लेकिन जब आपका दूसरा तीसरा साल आ जाता है अगर ऐसी लेंथ आती है और ऐसा अच्छा फूल आता है तो आपका वह जो है 20 फूल का 300 रूपे का बंच जाएगा और दूसरे साल क्या होगा कि आपका जो यह आने वाला फूल है इसमें वह एक स्टिक नहीं आता है फिर आपको बताया तो आज के वीडियो का हिसाब आपको करना है तो मुझे बताईएगा दूसरे साल अगर सतर हजार से एक लाग तक स्टिक आ रही है बीस फूल का एक बंच होता है एवरेज रेट हम 300 रुपे पकड़ लेते हैं उसका पैसा कितना होगा कमेंट सेक्शन में मु मेरी वीडियो कैसे लगते हैं वो ब stories बतायीज़ा अगर आप कमेंट करते हैं तो हमारा वीडियो और लोगों तक जाता है और हमारी जो खेती के आम जानकारी देते रहते वह लोगों तक पहुंचती है,, किसाना को फायदा हो कभी लौस नावग को शिज मेरी यही रहती सार मिलते एको रुडिक्स साथ तब तक करते रही है महनत कि क्यों वावर है तो पावर है